Hello friends, how are you? I hope you are all well. मैं Ram kumar bharti, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। आज का जो टॉपिक है हमारा वो है Anatomy of Cornea. Cornea के एनाटॉमी के बारे में इस वीडियो में हम आज डिस्कस करेंगे। तो आज के इस वीडियो में जो चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं उसके बारे में एक नज़र देख लेते हैं। तो what is cornea and its dimension, cornea क्या है, उसका डायमेंशंस क्या क्या है, इसके बारे में हम जानेंगे। एंड स्ट्रक्चर्स और layer of cornea, cornea कितने स्ट्रक्चर या लेयर से मिलकर बना होता है इसके बारे में भी हम आज जानेंगे। And blood supply and nerve supply, cornea में blood supply और nerve supply किसके थ्रू होता है, जबकि cornea तो अवास्कुलर है। एंड लास्टली देखेंगे वाई कॉर्नियल इज transparent, आखिर cornea transparent क्यों है। तो चलिए अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो let's start our topic now, anatomy of cornea. तो इसमें फर्स्ट पॉइंट देखिए कि cornea is a transparent avascular watch glass like structure. Cornea एक पारदर्शी अवास्कुलर जिसमें blood supply नहीं है और घड़ी के शीशे जैसी संरचना है। Then it forms anterior one sixth of the outer fibrous coat of the eyeball. मतलब cornea eyeball के सबसे बाहरी लेयर फाइब्रस कोट का वन बाई सिक्सवा हिस्सा है। Then cornea is elliptical from front begin 12 mm horizontal and 11 mm vertical. मतलब cornea एक इलिप्टिकल स्ट्रक्चर मतलब उभारनुमा अंडाकारनुमा स्ट्रक्चर है जिसकी लेंथ जो होती है हॉरिजॉन्टल में 12 mm का होता है और वर्टिकल में जो होता है वो 11 mm का होता है। Then it is a circular with a diameter with 11.5 mm posteriorly. मतलब cornea का जो सर्कुलर डायमीटर होता है पीछे की तरफ से वो होता है 11.5 mm। इस स्लाइड में देखिए कि it is the main refracting surface of the eye, या आँख का सबसे मेन रिफ्रैक्टिव सरफेस है। रिफ्रैक्टिव सरफेस कहने का मतलब वैसा सरफेस जिससे लाइट रेज रिफ्लेक्ट होकर के इमेज रेटिना पर बनाती है। Then the dioptre power is 43 dioptre to 45 dioptre. मतलब cornea का जो पावर होता है डायप्ट्रिक पावर वो 43 से 45 के डायप्टर के बीच में होता है। The thickness of cornea at the center is 0.5 mm and 1 mm at the periphery. मतलब cornea का जो थिकनेस होता है सेंटर पे वो होता है 0.5 mm का और cornea के किनारे पर जो थिकनेस होता है वो 1 mm का होता है। लेकिन जब हम माइक्रोन में बात करें तो cornea का थिकनेस जो होता है वो 520 माइक्रोन से 535 माइक्रोन के बीच में होता है थिकनेस। Then next point देखिए, radius of curvature anterior surface is 7.8 mm and posterior surface is 6.5 mm।
जो cornea का कर्वेचर होता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है, वो आगे की तरफ 78 एम एम का होता है और पीछे वाला कर्वेचर पे उसका होता है 6.5 M M. Then last point देखिए कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज 1.37। Cornea का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है वह 1.37 का होता है। देन अब हम देखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ cornea. Cornea का कितने स्ट्रक्चर से मिलकर cornea बना होता है उसके बारे में। तो the cornea consist of 6 layer. जो cornea है आपका उसमें 6 लेयर होते हैं, 6 लेयर से मिलकर बना होता है। पहला है epithelium लेयर, दूसरा है बॉमेंस लेयर, तीसरा है कॉर्नियल stroma लेयर जिसे हम सब अस्टेनिया प्रोप्रिया के नाम से भी जानते हैं। चौथा हो गया प्री डेसमेंट मेम्ब्रेन जिसे डुअल लेयर्स कहते हैं। फिर आपका हो गया पांचवा डेसमेंट्स मेम्ब्रेन। फिर आपका हो गया लास्टली जो लेयर होता है cornea में endothelium. जैसा कि इमेज में आपको दिखाई दे रहा होगा, यही छह लेयर मिल करके cornea के स्ट्रक्चर का निर्माण करता है। ये जो इमेज दिखाई दे रहा है वो है आपका माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर। माइक्रोस्कोप के थ्रू देखा गया cornea का लेयर कुछ इस प्रकार होता है। Epitheliums, Bowman's, stroma, dual layer, Descemet membrane and endothelium. ये छह लेयर से मिलकर के cornea बना होता है। देन इस स्लाइड में हम अब एक एक करके cornea का लेयर को डिटेल में पढ़ेंगे। तो इसमें पहला पॉइंट देखिए कि it is outer most layer of the cornea and it is compose of stratified squamous epithelium cell. मतलब यह cornea की सबसे बाहरी परत है और यह स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस epithelium कोशिका से मिलकर के बना होता है। It consist of 5 to 6 layer of cell. यह कोशिका की 5 से 6 परतों से मिलकर के बनी होती है। Next 2-3 layer of wing और अम्ब्रेला एंड सेल्स। उसका जो नेक्स्ट दो लेयर होता है वह परत पंख या छाता के कोशिका की संरचना जैसी होती है। And the deepest layer is made up of columnar cell. इसका जो सबसे डीप लेयर होता है वो मिल के बना होता है कॉलमनर सेल से। देन अब हम देखेंगे Bowmans membrane लेयर के बारे में, जो cornea की दूसरी लेयर होती है। तो this layer consist of acellular mass of condense collagen fibrils. यह लेयर कोलेजन फाइब्रिल्स के एसेलुलर मसल्स का बना होता है। It is about 12 micrometer in thickness and bind the corneal stroma. इसकी मोटाई लगभग 12 माइक्रोन मीटर की होती है और यह कॉर्नियल stroma को बांधता है। बांधना मतलब यह लेयर कॉर्नियल stroma लेयर से सटा हुआ होता है। Anteriorly with basement membrane of the epithelium, और यह आगे की तरफ से epithelium से जुड़ा हुआ होता है। It is not a true elastic membrane but simplify a condense superficial part of the stroma. मतलब यह ट्रू इलास्टिक मेम्ब्रेन नहीं है, इसके बावजूद भी यह stroma के सुपरफिशियल पार्ट से जुड़ा होने के कारण कुछ इलास्टिसिटी प्रेजेंट होते हैं।
देन लास्ट पॉइंट देखिएगा कि it is so considerable resistance to infection but one destroyed it is unable to regenerate and therefore heal by scarring. मतलब यह इन्फेक्शंस के प्रति काफ़ी प्रतिरोधी है, लेकिन एक बार डिस्ट्रॉय हो गया या एक बार ये लेयर डैमेज हो गया तो दोबारा से रीजनरेट नहीं हो पाता है और घाव के कारण दाग हो जाता है। जिस कारण इन्फेक्शन हुआ है उस जख्म के कारण जब जख्म ठीक होगा तो वहाँ पर दाग उत्पन्न कर देगा। देन अब हम बात करते हैं stroma लेयर के बारे में। यह cornea का सबसे इम्पॉर्टेंट लेयर है जिसे, जिसका दूसरा नाम सबस्टेनिया प्रोप्रिया है। तो this layer is about 0.5 mm in thickness and constitute most of the cornea, 90% of total thickness. मतलब इस परत की मोटाई लगभग 0.5 mm की होती है और यह अधिकांश cornea को निर्माण करता है। Cornea का सबसे ज़्यादा पार्ट यही निर्माण करता है stroma layer, 90%। Then it consist of collagen fibrils जिसे लैमली कहते हैं, embedded in hydrated matrix of proteoglycans. मतलब इसमें प्रोटियोग्लाइकेन्स के हाइड्रेट मैट्रिक्स में एम्बेडेड कोलेजन फाइब्रिल्स प्रेजेंट होती है। The lamellae are present in many layers lying parallel to the surface and form a crystalline lattice. मतलब लैमेला सतह के समानांतर कई परतों में मौजूद होती है और यह सारा लैमेलर मिल करके एक जाली का निर्माण करता है। Then the scatters between the lamellae are keratocyst and few wandering leukocytes and macrophage. मतलब लैमेला के बीच केरेटोसाइट्स और कुछ भटकते ल्यूकोसाइट्स और माइक्रोफेज बिखरे हुए प्रेजेंट होते हैं। देन हम बात करेंगे predescemets membrane के बारे में। तो it is also known as a Dua's layer has been discover in 2013 by doctor Harminder Dua, Indian ophthalmologist. मतलब इसे दुआ परत नाम से भी जाना जाता है। इसकी खोज 2013 में भारतीय नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर हरमिंदर दुआ ने की थी। It is located anterior to the Descemet's membrane. It is about 15 micrometer thick acellular structure. मतलब यह Descemet's membrane के आगे प्रेजेंट होती है और इसकी थिकनेस लगभग 15 माइक्रोमीटर की होती है, जो असेलुलर संरचना से मिलकर बनी होती है। देन हम बात करेंगे Descemet's membrane के बारे में, जिसे पोस्टेरियर इलास्टिक लेमिना भी कहते हैं। तो it is a strong homogeneous and very resistance membrane. मतलब यह मजबूत, सहजातीय और अत्यधिक प्रतिरोधी वाली झिल्ली होती है। It is readily regenerates after an injury.
It is consist of collagens and glycoprotein. मतलब चोट लगने के बाद यह आसानी से रीजनरेट हो जाता है। इसमें कोलेजन्स और ग्लाइकोप्रोटीन प्रेजेंट होता है। It is secreted by endothelium cells and essentially their basement membrane. मतलब यह स्रावित होता है endothelium सेल से और बेसमेंट मेम्ब्रेन से। In old age it may be bear some watery elevations called Hassall's Henle bodies at its peripheral. मतलब वृद्धावस्था में इसकी परिधीय भाग पर कुछ मस्से जैसी उभार हो जाते हैं, जिसे हम हैजल्स हेनलेस बॉडी कहते हैं। देन अब हम बात करेंगे cornea के सबसे लास्ट लेयर के बारे में, जिसे endothelium लेयर कहा जाता है। तो it consist of single layer of flattens polygonals endothelium cells. मतलब यह एक सिंगल लेयर सेल से मिलकर बना होता है, जिसे पॉलीगोनल्स endothelium सेल कहते हैं। Continuous with the endothelial over the anterior surface of the iris. यह endothelium सेल्स आगे की तरफ आइरिस की सतह से जाकर के जुड़ा होता है। It does not regenerates in human being. अगर ह्यूमन बीइंग में ये लेयर अगर डैमेज हो गया तो दोबारा रीजनरेट पुनः उत्पन्न नहीं हो सकता है। And the cells density of endothelial is around 3000 cells per mm square in young adults, which decrease with the advancing age. मतलब यंग एडल्ट्स में endothelium सेल्स की संख्या 3000 सेल्स पर एम एम स्क्वायर होता है, जो उम्र के साथ साथ ये धीरे धीरे क्या होता है, कम होते जाता है। देन अब हम बात करेंगे ब्लड सप्लाई और nerve सप्लाई के बारे में। तो ब्लड सप्लाई cornea में, तो cornea is avascular but the corneal scleral limbus is supply by the anterior conjunctival branch of the anterior ciliary arteries and from a perilimbal plexus of the blood vessels. अब बात आएगी कि cornea तो अवास्कुलर है, वैसा स्ट्रक्चर जिसमें ब्लड सप्लाई नहीं होती है, लेकिन एक तरीका है जहां से cornea अपना ब्लड सप्लाई करती है, जिसे हम स्क्लेरोकॉर्नियल लिम्बस के नाम से जानते हैं। यह लिम्बस को एंटीरियर सिलियरी आर्टरी के थ्रू ब्लड सप्लाई सप्लाई होता है और कुछ पेरिलिम्बल प्लेक्सस ब्लड वेसल्स के थ्रू भी cornea को ब्लड सप्लाई होता है। देन अब हम देखेंगे nerve supply of cornea. Cornea is supply by anterior ciliary nerve which is branch of the ophthalmic divisions of the trigeminal nerve. मतलब cornea को nerve सप्लाई की पूर्ति एंटीरियर सिलियरी आर्टरी के द्वारा पूरा हो जाती है, जो ट्राइजेमिनल नर्व्स के थ्रू होता है। यह ट्राइजेमिनल नर्व्स नेत्र विभाग की शाखाएं हैं, क्रेनियल ब्रांचेज है। अब हम लास्टली देखेंगे फैक्टर डिटरमाइनिंग ट्रांसपेरेंसी। Cornea के ट्रांसपेरेंसी मेंटेन, आखिर cornea ट्रांसपेरेंस क्यों होता है इसके बारे में। तो पहला कि cornea अवास्कुलरिटी है, cornea में कहीं पे भी कोई blood supply nerve supply present नहीं है, जिसके कारण cornea का ट्रांसपेरेंसी मेंटेन रहता है। दूसरा हो गया dehydration is maintain by active sodium pump mechanism. Dehydration करता है सोडियम सोडियम पंप मैकेनिज्म के थ्रू। ट्रांसपेरेंसी का ये दूसरा फैक्टर हो गया। फिर तीसरा देखिए कि regular arrangement of corneal lamellae. Cornea का जो लेयर्स होता है, फाइब्रस लेयर्स होता है cornea में, छोटे छोटे फाइबर्स, वो एक एक रेगुलर लाइन में अरेंज होता है, जिसके कारण cornea ट्रांसपेरेंट होता है। And higher difference between the refractive index of corneal and air. Higher difference होता है आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में cornea के और एयर के, इसके कारण भी cornea ट्रांसपेरेंट होता है। Cornea का refractive index 1.37 and air हवा का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 होता है। तो इसी के साथ हमारा टॉपिक समाप्त होता है। अगर आपको यह टॉपिक समझ में आई हो तो इसका आंसर कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कर दें। Thank you. Corneal thickness is measure with the help of. Corneal thickness को हम लोग किस चीज़ से मेजर कर सकते हैं? टोनोमेट्री से, पैकाइमेट्री से, लेंसोमेट्री से या कैलिपर से?